Hello hello. So good morning friends. ऐसा है, हम लोग पिछले क्लास में बेसिक चीज़ें देख रहे थे, एकदम ही बेसिक पॉइंट्स हमने देखे थे कि लॉ क्या होता है, क्यों बनाया जाता है। फिर <clears throat> हमने देखा कि एक सेकेंड, हमने देखा कि कानून बनाने की प्रक्रिया कैसी है, किस प्रकार से कानून बनते हैं आज के दौर में और पहले कैसे बनते थे। जब ब्रिटिशर्स के टाइम की बात थी तो उस टाइम ब्रिटिश सरकार ये कानून बनाती थी ब्रिटिश इंडिया में, और उसके बाद आज़ादी के बाद और कॉन्स्टिट्यूशन तक के डोमिनियन या इंडियन लेजिस्लेचर के हिसाब से कानून बनते थे, तो ये हमने देखा था। <clears throat> फिर आज हम चालू करते हैं अपना जो पहला एक्ट है उसके ऊपर से चर्चा। तो मैंने आपको बताया था हमको वैसे देखे जाए तो कॉर्पोरेट लॉ में बहुत सारी चीज़ें पढ़नी है, उसमें भी फिर कंपनी लॉ अलग है एंड एलएलपी अलग है। फिर अदर लॉज में हमको सिर्फ तीन ही चीज़ है, जिसमें पहला है जो जनरल क्लॉजेस एक्ट है, जिसमें बताया गया है कि जनरल रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन क्या-क्या लगते हैं। दूसरा कोई एक्ट नहीं है बट उसमें भी कुछ रूल्स बताए गए हैं इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट से रिलेटेड कि क्या-क्या रूल्स फॉलो करती है कोर्ट जब कोई डिसीजन देना पड़ता है। और तीसरा जो है foreign exchange management act. तो अब हम ये जो तीसरा एक्ट है जिसमें दस से बारह मार्क का वेटेज है ऑन एन एवरेज, जैसा कि आपने देखा कि दिया हुआ है आपको जो वेटेज है इंस्टीट्यूट ने खुद ही बताया है कि thirty to forty percent weightage रहेगा अदर लॉज में। सो अदर लॉज का वेटेज है थर्टी, उसका थर्टी परसेंट यानी नौ मार्क, नौ, नौ से बारह मार्क फोर्टी परसेंट तक। सो नौ से बारह मार्क आपका इसमें कवर होगा। सो बहुत ही आसान सा एक्ट है, फाइनल लेवल से लाया गया है। वैसे इतना भी आसान नहीं रहता है क्योंकि अब इंटर में आ गए, बट फिर भी कंपेरेटिवली बाकी चीज़ों से आसान ही रहेगा। और यहाँ पे हमको कुछ गिनती की चीज़ें हैं, पूरा कानून नहीं दिया है, हमको बेसिक कुछ एलिमेंट्स बताए हैं कि foreign exchange में क्या-क्या चीज़ें कवर होती है, फिर foreign exchange में कौन से ट्रांजेक्शन्स परमिटेड है, कौन से प्रोहिबिटेड है, ऐसा सब बताया हुआ है। सो, हमको बहुत डीप में नहीं बताया, जैसे अगर कोई कॉन्ट्रावेंशन होता है तो केस कैसे फाइल होगी, ये सब भी लिखा है इसमें, बट ये चीज़ें हमारे कोर्स में नहीं है। हमारे कोर्स में गिनती के नौ सेक्शंस दिए गए हैं, बाकी के जो सेक्शंस हैं वो सब आपको कोर्स में नहीं दिए गए। जब फाइनल लेवल में ये एक्ट था उस टाइम पे उनको पूरा पढ़ाया जाता था, बट अभी आपके लेवल पे इसको पूरा नहीं लाया है, थोड़ा लाया है, कुछ चीज़ें आई हैं, बाकी बहुत सारी चीज़ें नहीं आई हैं। जैसे आपने नाम सुना होगा ईडी होता है, ईडी ने रेड की बताई जाती है, तो ईडी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जो होता है तो वो एक्चुअली FEMA में भी आ, काम करता है, वो एक्चुअली FEMA के द्वारा आ, जो अपॉइंटेड होता है वो रहता है ईडी। सो ऐसे जो डायरेक्टरेट होते हैं, वैसे ये एक ही कानून हम पढ़ रहे हैं foreign exchange से रिलेटेड, ऐसे और भी बहुत सारे कानून हैं, जैसे prevention of money laundering act है, पीएमएलए। सो जो मनी लॉन्ड्रिंग होती है, पैसा बाहर जाता हवाला ट्रांजेक्शन्स के थ्रू, वो सब चीज़ों के बारे में भी कानून है, लेकिन हमको सिर्फ एक ही कानून है, वो भी थोड़ा सा। सो foreign exchange से रिलेटेड और बहुत सारे कानून हैं, लेकिन हमको सिर्फ एक ही अपने को पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। जैसे फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन Act है, एफ सी आर ए, वो भी है, लेकिन वो हमको नहीं पढ़ाया जाता। तो foreign exchange management Act, जैसा कि नाम से ही समझ रहा है, foreign exchange, बाहर का जो पैसा है उसको हम बोलेंगे foreign exchange. India का पैसा छोड़ के बाकी सब जो करेंसी है फॉरेन करेंसी, उसको जब आप डील करते हो, उससे ट्रेड करते हो, तो that is foreign exchange. So foreign का पैसा ये मैनेज करना, मैनेजमेंट Act. सो मैनेजमेंट करने का यहाँ पे कानून है। अब कोई भी कानून को बनाने के पीछे एक मकसद होता है। सो, क्या मकसद रहा होगा इस Act को बनाने के लिए? तो पहले इसके बैकग्राउंड में जाना ज़रूरी होता है। ये जो Act है ना, इसके पहले भी और कानून थे foreign exchange से डील करने वाले और कानून थे, वो सब हटाए गए। उसके बाद फिर foreign exchange management Act लाया गया। इनफैक्ट ब्रिटिशर्स ने पहली बार foreign exchange से रिलेटेड कानून लाए थे, जब आ, पहले आज़ादी के भी पहले, वर्ल्ड वॉर टू के जस्ट पहले, सो वर्ल्ड वॉर टू होने का था उस टाइम पे इन्होंने ब्रिटिशर्स ने एक कानून लाए थे जिसको foreign exchange नाम से नहीं बताया गया था, बट इसको डिफेंस ऑफ India रूल्स के द्वारा बताया गया था 1939 में। सो इंट्रोडक्शन में पहले तो बेसिक पॉइंट्स बताए हैं, जो चेंजेस इन इकोनॉमिक सिनेरियो हो रहा है, जैसे कि आप देखते हैं आजकल बहुत सारा ग्लोबलाइजेशन हो गया है, इकोनॉमी बहुत ज़्यादा ग्लोबलाइज हो गई है, कोई भी व्यक्ति कहीं से भी खरीद सकता है, इवन हम लोग भी कहीं से भी दूसरे देश से भी चीज़ें खरीद सकते हैं। तो आप भी अगर चाहे तो कुछ अली बाबा से खरीदना है तो अली बाबी मीन बाबा मीन्स एक वेबसाइट है, तो अली बाबा ऐसा नहीं कि अली बाबा से खरीद रहे, तो एक वेबसाइट है तो जैक मा ने बनाया है, तो जैक मा, सो किसी की माँ नहीं है, नाम है उसका जैक मा। सो उसने एक वेबसाइट बनाया है, वो चाइना के रिचेस्ट पर्सन्स में से एक है। सो, उसने फोर्थ है मेरे ख्याल से अभी एट प्रेजेंट। सो उसने ये बनाया था। सो, उससे भी आपको अगर खरीदना है तो आप खुद भी foreign exchange में डील कर सकते हैं, लेकिन आप वहाँ पे पैसा अगर रुपीस दोगे तो रुपीस थोड़ी लेगा। सो, वहाँ पे आपको पैसा देना पड़ेगा या तो डॉलर्स में, क्योंकि डॉलर एक ऐसी करेंसी है जो कि बहुत इजीली एक्सेप्टेबल होती है। रुपीस बहुत वॉलेटाइल होता है, रुपी का आप आज भी वैल्यूएशन देखो तो काफ़ी डी वैल्यू होते जाता है। आज चौरासी पचासी रुपए में एक डॉलर आपको खरीदने को मिलता है, तो ये अच्छी बात नहीं है। सो, अगर आपको दिख रहा है कि नब्बे रुपए हो गया तो ये और बुरा हो जाएगा। सो, अच्छी बात ये होगी कि ये कम रहे। जब आज़ाद हुए थे हम तो एक रुपया और एक डॉलर इक्वल था, फिर 1947 में ही तीन रुपए का एक डॉलर हो गया, क्योंकि अपनी परिस्थिति उतनी अच्छी नहीं थी। सो जब आज़ादी हुई थी उस टाइम पे एक रुपया और एक डॉलर की एक ही कीमत मानी गई थी, बट फिर बाद में ऑटोमेटिकली जो डिमांड सप्लाई होता है उसके कारण इसकी वैल्यूएशन चेंज होती है। सो बहुत सारे और भी ऐसे चीज़ें होती है जैसे कि फाइनेंशियल डिसीजंस होते हैं जिसके कारण इम्पैक्ट पड़ता है, गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसीज होती है जिससे इम्पैक्ट पड़ता है, लेकिन मेजर चीज़ तो डिमांड सप्लाई है। अब आप अगर सिंपल सोच के भी देखो कि अगर हमको foreign exchange में पे करना है, अगर हम बाहर से कुछ खरीद रहे हैं तो foreign exchange में पे करना पड़ेगा, तो हमको पेमेंट करने के लिए डॉलर चाहिए। तो डॉलर खरीदने के लिए आपके पास एट प्रेजेंट कौन सी करेंसी है? तो रुपीज़ है। आप रुपीज़ लेके जाओगे बैंक में, बैंक से डॉलर खरीदोगे। सो डॉलर आप खरीद रहे हो क्योंकि आपको इंपोर्ट करना है। वैसे ही और लोग होंगे जिनको इंपोर्ट करना है, तो डिमांड बढ़ जाएगी डॉलर की क्योंकि उनको भी डॉलर खरीदना है। सो डॉलर की डिमांड बढ़ेगी तो डॉलर महंगा होते जाता है। जो अस्सी रुपए में पहले एक डॉलर मिल जाता था अब बयासी हो जाएगा, चौरासी हो जाएगा। सो ये बढ़ जाता है। तो डिमांड सप्लाई का ही खेल है। इसीलिए सरकार बोलती है एक्सपोर्ट्स बढ़ाना है हमको, क्योंकि एक्सपोर्ट करोगे तो उल्टा होगा, आपको डॉलर में इनकम होगी, आप वो जाके सरकार को दोगे, इससे सरकार के रिजर्व्स बढ़ेंगे। अगर सरकार के पास डॉलर है ऑलरेडी तो वो उसमें से ही आपको डॉलर दे देगा, उसको बाहर से लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो इसीलिए ये जो भी करेंसी होती है ये भी डिमांड सप्लाई के बेसिस पे ही, सब बेसिक रूल तो डिमांड सप्लाई होता है। अगर आप कोई भी चीज़ का प्राइस की बात करें तो वो डिमांड सप्लाई पे बेस्ड होता है। तो जब हम ये पढ़ते हैं तो आप ऐसा मान सकते हैं कि डॉलर एक कमोडिटी हो गई और रुपीस दे के आप वो डॉलर खरीद रहे हैं। जितना वो कमोडिटी की डिमांड बढ़ेगी उतने ज़्यादा पैसे आपको देना पड़ेगा, उस कमोडिटी की डिमांड कम होगी तो सस्ते में आपको वो मिल जाएगा। सो, यहाँ पे भी बहुत इकोनॉमिक सिनेरियो बदल चुका है और अब बहुत सारे ट्रांजेक्शन्स ऐसे होते हैं जिसमें foreign exchange इन्वॉल्व होता है। लोग घूमने भी जाते हैं। आज़ादी के टाइम पे तो इतना कुछ नहीं था, ऐसा थोड़ी था कि अपन घूमने जा रहे हैं, चलो जाके मस्त यूरोप का टूर करेंगे, फ्रांस जाएंगे, इटली जाएंगे, टॉमेटिना खेलेंगे, स्कूबा डाइविंग करेंगे, तो ये सब उस टाइम पे नहीं था। सो, कुछ लोग बड़े बड़े लोग जाते थे बाहर और वो भी घूमने के हिसाब से नहीं, पढ़ाई करने के लिए। जैसे मेरे एक फ्रेंड थे बापू, बापू बोलते थे हम लोग उनको प्यार से। सो वो गए थे, उन्होंने जाके इंग्लैंड से बैरिस्टर की डिग्री यानी एडवोकेट बने थे। तो ऐसे बड़े बड़े लोग, जो लोग पैसे बहुत होते थे जिनके पास, वो लोग जाते थे। बाकी ज़्यादातर लोग foreign exchange में डील नहीं करते थे। सो उस टाइम पे उतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी, बट अब इकोनॉमिक सिनेरियो बदला, ग्लोबलाइजेशन ऑफ कैपिटल हो गया। ग्लोबलाइजेशन का मतलब है कि अब <clears throat> पैसा बहुत फ्रीली एक शहर से, एक देश से दूसरे देश में यूज़ किया जाता है। जैसे कि आपने देखा है कि अभी आपको अगर कहीं इन्वेस्ट करना है दूसरे देश में तो वहाँ भी आप चीज़ें खरीद सकते हो। इवन आप जाके दुबई में फ्लैट खरीद सकते हो, मकान खरीदना है खरीद सकते हो। तो कैपिटल इजीली आप वहाँ ले जा सकते हो, वहाँ के लोग यहाँ निवेश कर सकते हैं। लेकिन कौन सी चीज़ में कर सकते, कौन सी चीज़ में नहीं कर सकते, वो चीज़ें इस एक्ट में लिखी हुई है। जैसे बाहर वाला आके यहाँ कौन सी प्रॉपर्टी ले पाएगा, कौन सी नहीं ले पाएगा, इमूवेबल ले सकता है, मूवेबल नहीं ले सकता, ऐसा क्या है रूल, वो सब यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, तो वो अपन पढ़ेंगे।
फिर free trade across the globe, ये सब चीज़ों के कारण it necessitated the need for managing foreign exchange. ये मैनेज करने के लिए कि foreign exchange इजीली मैनेज किया जा सके in the country in an orderly manner. To facilitate cross border trade, एक देश का दूसरे देश से देश से जो ट्रेड होता है इसको हम बोलते हैं क्रॉस बॉर्डर ट्रेड, जिसमें इंपोर्ट एक्सपोर्ट ये सब चीजें कवर होगी। And cross border capital flows exchange control law was required. और सबसे पहली बार जो एक्सचेंज कंट्रोल लॉ लाया गया था वो लाया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा 1939 में, सो वर्ल्ड वॉर टू के पहले में। सो, उनका मेन मकसद ये नहीं था कि foreign exchange को मैनेज करना, एक्चुअली उनका मेन मकसद था डिफेंस ऑफ इंडिया के बारे में, ब्रिटिश इंडिया को डिफेंड करना, क्योंकि उस टाइम अंदेशा पहले से लग जाता है, कोल्ड वॉर शुरू हो जाती है कि वॉर वगैरह हो सकती है, झगड़े हो सकते हैं। तो उस टाइम इन्होंने एक नया एक्ट लाया था जो कि क्रिमिनल एक्ट था, यानी अगर इसमें ऐसे इवन इसमें डेथ पेनल्टी थी कि अगर आप कोई फॉरेनर के साथ कोई ट्रेड करते हुए पाए जाएंगे तो उसमें इवन डेथ पेनल्टी थी, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट था उस टाइम का ये कानून। सो आपको ये ट्रेड वगैरह अलाउड नहीं थे, खासतौर पे जो दुश्मन कंट्रीज है उनके साथ, और सीधा डेथ पेनल्टी या देश निकाला दे दिया जाएगा, यहाँ तक के रूल्स थे उसमें कि आपको पूरा भारत छोड़ के जाना पड़ेगा, ऐसे प्रकार के रूल्स थे। ये लाए गए थे 1939 में। So foreign exchange control led to introduction of foreign control exchange control law through defence of India rules by Britishers in 1939। तो एक डिफेंस ऑफ इंडिया रूल्स करके बनाया गया था। वैसे 1915 में ही बन गए थे, बट 1915 में वर्ल्ड वॉर वन के बाद में उस टाइम पे ही चालू हो गया था। सो, और उसके बाद 1939 में फिर से इसमें चेंजेस किए गए थे। बट इसके बाद फिर से हमको लगा कि ये अलग चीज हो गई। इसके बाद हमने एक अलग एक्ट बनाया कि भाई ये डिफेंस ऑफ इंडिया एक स्पेसिफिक कानून नहीं है foreign exchange से रिलेटेड, और इसीलिए 1947 में, ये भी आजादी के पहले की बात है, 1947 में ये जो कानून दिख रहा है आपको foreign exchange रेगुलेशन एक्ट, ये भी ब्रिटिशर्स ने बनाया था। सो ये भले ही 1947 का है बट आजादी के पहले का है ये। तो ये मार्च में बन गया था। सो, मार्च में 1947 में ब्रिटिशर्स ने एक और कानून बनाए थे जिसमें वो रेगुलेट करते थे, foreign exchange रेगुलेशन एक्ट था ये। अब रेगुलेशन और मैनेजमेंट में वैसे हल्का सा फर्क है। रेगुलेट करना मीन्स उसको बहुत डीप में कंट्रोल किया जाता था, सीधा सीधा लिखा हुआ था ये चीज करना है तो आपको परमिशन लेना है, ये चीज तो अलाउड ही नहीं है, सीधा सीधा था। लेकिन यहाँ मैनेजमेंट है, बहुत सारी चीजों के लिए परमिशन अब जरूरत नहीं है। तो पहले बहुत ही स्ट्रिक्ट था जो foreign exchange रेगुलेशन एक्ट था, ये काफी स्ट्रिक्ट था। ये काफी टाइम तक के चलता रहा, क्योंकि जब अंग्रेजों ने भारत छोड़ के गए थे तो हम लोगों के पास बहुत ज्यादा ऐसा एक तो रिसोर्सेज भी नहीं थे, हमको कुछ पैसा वगैरह लगेगा या क्या लगेगा, आगे कैसे चलाना देश, इसकी किसी को ज़्यादा समझ नहीं थी। तो नेहरू थे, उनको प्रधानमंत्री बनाया गया था, तो आपको पता होगा।
तो बहुत सारे पॉलिटिकल चीज़ें भी हुई थी उस टाइम पे। और ऐसे केसेस में हमको उसी टाइम का जो कानून था 1947 का, ये चलाना पड़ा काफ़ी टाइम तक। आज़ादी के बाद भी ये चलता रहा, ये चला 1973 तक के। 1973 में नया एक fera लाया गया। सो ये इंदिरा गांधी के टाइम की बात हो जाती है। तो उस टाइम पे जब इमरजेंसी वगैरह चल रही थी उस टाइम पे हमारे foreign exchange और बेकार हालत में पहुंच गए थे। यानी इतना भी foreign exchange रिजर्व नहीं था हमारे पास कि हमको अगर डेढ़ महीने का भी कुछ इंपोर्ट करना है तो उतना भी पैसा नहीं था अपने पास। और खतरनाक लेवल पे टैक्सेस लगाए गए थे, 90-90% टैक्स लगता था उस जमाने में। सो आप अगर सौ रुपये कमा रहे तो नब्बे रुपये टैक्स में चले जा रहे हैं, इतनी हालत खराब हो गई थी भारत की। सो इमरजेंसी लगाई गई थी और उस टाइम पे फिर ये नया एक कानून लाया गया, foreign exchange regulation Act, जो कि अगेन ये भी बहुत स्ट्रिक्ट था, क्योंकि उस टाइम इमरजेंसी वगैरह भी थी तो स्ट्रिक्ट इसको बनाना जरूरी था। सो ये काफी स्ट्रिक्ट बनाया गया था। बट फिर जैसे जैसे वक्त बदला, हालात बदले, जज्बात बदले, सो सब बदलते बदलते हमको लगा कि ऐसे काम नहीं चलेगा। शुरुआत में जब हम आज़ाद हुए थे ना, हमको ऐसा लग रहा था कि अगर हम लोगों को अलाउ करेंगे भारत में आने के लिए तो हमारे को फिर से वो लोग गुलाम बना लेंगे, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी ने वही किया था। पहले वो बिजनेस करने आए थे, उसके बाद उन्होंने धीरे धीरे कंट्रोल स्थापित किया और अपने पूरे देश को फिर गुलाम बना लिया। सो हमको इसलिए डर था और इसीलिए हमने फॉरेनर्स को पहले तो भारत में इन्वेस्ट करना ही अलाउ नहीं किया था। भारत में फॉरेनर्स बिजनेस नहीं कर सकते थे। 90% बिजनेसेस जो थे ये सरकार खुद चलाती थी। सो, जैसे रेलवेज वगैरह हो गया, आज रेलवे दिखती है आपको, लेकिन बाकी की चीजें उन्होंने फिर डिसइन्वेस्ट कर दी है। लेकिन पहले के जमाने में, इनफैक्ट पहले का एक 1991 तक के चलता रहा, तो 1991 तक काफी स्ट्रिक्ट पॉलिसीज थी। उस टाइम पे इवन जैसे कोका कोला वगैरह को भी भगा दिया था अपन ने भारत से, भारत में उनको बिजनेस करना अलाउड नहीं था। ऐसे बहुत सारे इवेंट्स हुए थे। फिर 1991 में सरकार को समझा, उस टाइम अगेन 91 में बहुत ही बुरी हालत में चल रही थी अपनी सरकार। 91 में अपने पास इतने भी रिजर्व्स नहीं थे कि एक महीने का वो इंपोर्ट कर पाए। सो, जैसे श्रीलंका की हालत देख रहे हो आप, सो जैसे श्रीलंका में पूरा पैसा वगैरह कुछ नहीं है, एकदम बैंक्रप्सी की हालात आ चुकी है, वैसे अपने यहाँ होने वाले थे, लगभग हो ही चुके थे। बट उस टाइम एक बहुत ही ब्रिलियंट व्यक्ति आए, सो पीवी नरसिम्हा राव थे, उनका प्रेसिडेंट, उनकी प्राइम मिनिस्टरशिप थी और उनके अंदर फाइनेंस मिनिस्टर थे एक बहुत ही इंटेलिजेंट व्यक्ति जिनको शायद आप जानते भी होंगे, सरदार मनमोहन सिंह। सो मनमोहन सिंह जी बहुत ही ब्रिलियंट व्यक्ति है, बट उनकी शक्तियों का गलत इस्तेमाल किया गया। सो, नहीं, एक्चुअल में वो इतने ब्रिलियंट है कि इंटरनेशनल फोरम्स में उनको माना जाता है। तो अपने यहाँ पे नहीं, इंटरनेशनल लेवल पे भी वो सबसे अच्छे फाइनेंस मैनेज करने वाले व्यक्तियों में से एक है। उन्होंने 91 में एक नई स्कीम लेके आए थे 1991 में, जिसको हम एलपीजी स्कीम बोलते हैं। तो हर घर में एलपीजी होना चाहिए, नहीं तो फिर वो चूल्हा वगैरह जलाते हैं, धुआं जाता है, तबीयत खराब होती। नहीं, वो वाला नहीं। <clears throat> यहाँ एलपीजी का मतलब था लिबरलाइजेशन, याद होगा आपको, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन। ये इतनी खतरनाक स्कीम थी, खतरनाक यानी डरने वाली नहीं, बहुत अच्छी स्कीम थी। तो इतनी अच्छी स्कीम थी कि ये हर किसी को पढ़ाया जाता है। टेंथ में होती है, इलेवेंथ ट्वेल्थ में पढ़ाई जाती है, इकोनॉमिक्स में, बिजनेस स्टडीज वगैरह में, हर किसी को। जो यूपीएससी करते हैं उनको तो ये घोट के पी जाना पड़ता है। सो यूपीएससी वाले हो गए, एमपीएससी हो गए, हर किसी को पढ़ाया जाता है वो। इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये स्कीम थी। तो ये जो स्कीम थी इसको आप न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी या न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी नाम से पढ़ते हैं 1991 की। अब ये न्यू नहीं रह गई क्योंकि ये उस जमाने में न्यू थी जब आप थे भी नहीं, सो अब न्यू थोड़ी है। तो हर साल ये आता है, फाइव ईयर प्लान वगैरह निकलता था, पहले ग्रीन रेवोल्यूशन को इंपॉर्टेंस दिए थे, फिर व्हाइट रेवोल्यूशन हुआ था, ऐसे बहुत सारे रेवोल्यूशंस हुए। और उसमें ही फिर 91 में एलपीजी करके एक स्कीम लाई गई, जिसमें सरकार को समझ चुका था, मनमोहन सिंह जी को समझ चुका था कि ऐसे अगर हम चलेंगे तो फिर काम नहीं चलने वाला, हमको कहीं ना कहीं ग्लोबलाइज करना पड़ेगा, बाहर वालों को अपने यहाँ लाने को अलाउ करना पड़ेगा, गुड्स वगैरह बेचना, हमको बाहर जाना जरूरी है। फिर दूसरा प्राइवेटाइज करना पड़ेगा। इनफैक्ट जितने भी डेवलप्ड नेशन है ना, उसमें आप देखो कभी भी सरकार कोई बिजनेस नहीं करती है, सरकार सिर्फ टैक्सेस वसूल करती है और लोगों को फैसिलिटीज प्रोवाइड करती है। इनफैक्ट सरकार का काम चीजें देना बेचना ये सब है ही नहीं, बिजनेस करना उनका एम है ही नहीं। सो इसीलिए जितने भी डेवलप्ड नेशन है वहां पे सिर्फ, जैसे कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है वहां पे भी आप देखोगे तो सरकार सिर्फ रेगुलेट करती है, बाकी बिजनेसेस कुछ नहीं करती। बट अपने यहाँ 91 तक के 90% बिजनेसेस सरकार चलाती थी। इनफैक्ट मारुति जो कंपनी है वो सरकारी कंपनी हुआ करती थी। फिर मारुति जानते होंगे आप, कार बनाते हैं, सो ये सरकारी कंपनी हुआ करती थी। तो 91 में लिबरलाइजेशन हुआ, प्राइवेटाइजेशन हुआ और ग्लोबलाइजेशन हुआ। उस टाइम 91 में प्राइवेटाइज किया गया था मारुति को। सो, उसमें फिर मारुति को सुजुकी के साथ मिलके प्राइवेटाइज किया, फिर लोगों का निवेश आया, बहुत सारी चीज़ों में प्राइवेटाइजेशन किया, लिबरलाइजेशन किया, बहुत सारी चीज़ों में बहुत स्ट्रिक्ट कानून थे। अगर आपको एक बिजनेस चालू करना है तो चौदह पंद्रह प्रकार के लाइसेंसेस लेना पड़ता था, उसके बाद आप छोटा सा एक बिजनेस चालू कर सकते थे। ये बहुत डिफिकल्ट होता था और इसीलिए फिर सिर्फ कुछ चीज़ें जिसमें लाइसेंस लगता है, बाकी बहुत सारी चीज़ को लिबरलाइज कर दिया। आप बिना किसी लाइसेंस के सिर्फ जो स्टेट के लेवल के एक आध छोटे मोटे लाइसेंस होते हैं, गुमास्ता वगैरह, वो आप लेके काम चालू कर सकते हैं, जो शॉप एस्टेब्लिशमेंट का लाइसेंस है वो लेके। सो ऐसे बहुत लिबरलाइज किया, प्राइवेटाइज किया और ग्लोबलाइज किया। उसके बाद से अपनी इकोनॉमी कभी भी कम होती नहीं दिखी, सिर्फ एक बार कोविड के टाइम पे कम हुई थी, बाकी नहीं तो हमेशा ग्रोथ होती ही जा रही है। सो 91 में अपनी ग्रोथ स्टोरी चालू हुई थी, इसीलिए वो हर किसी को पढ़ाया जाता है। वो एक ऐतिहासिक तारीख थी जिसमें ये सब चीजें हुई थी।
तो ये बजट में पेश किया गया था 91 में। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हुई थी जिसमें लिबरलाइजेशन हमारा मेन एम था। लिबरलाइज करना मीन्स इजी कर देना चीजों को, जिसमें बहुत स्ट्रिक्ट, स्ट्रिक्ट का अपोजिट है, तो स्ट्रिक्ट का मतलब है जिसमें बहुत ज्यादा आपको रेगुलेशंस फॉलो करना है, वो सब चीजें हटाया गया और आपने लिबरलाइजेशन के ऊपर ध्यान दिया। फिर इसके कारण क्या हुआ, 91 के बाद it permitted free movement of foreign exchange in connection to trade related receipts and payments as well as foreign investment in various sectors. उस टाइम पे एफडीआई लाया गया था पहली बार, तो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो अलाउ किया गया था। अभी भी हर जगह 100% एफडीआई नहीं है, बहुत सारे जगह आपको अगर बिजनेस करना है भारत में तो किसी भारतीय के साथ मिलके करना पड़ता है, आप खुद बाहर से आके यहाँ बिजनेस नहीं कर सकते। जैसे कि सिंगापुर एयरलाइंस है, उन्होंने सोचा भारत में हम एयरलाइंस की अपनी खुद की बिजनेस चालू करना चाहते हैं, तो उनको खुद को पूरा पैसा लगाना अलाउड नहीं था, इसीलिए उन्होंने टाटास के साथ जॉइंट वेंचर किया और विस्तारा क्रिएट हुआ है। सो टाटाज ने उसमें 51% होल्डिंग रखा है क्योंकि एफडीआई रूल्स बोलते हैं, और 49% होल्डिंग सिंगापुर एयरलाइंस की है। सो उसमें भी 100% एफडीआई अलाउड नहीं है। सो कुछ जगह है, कुछ जगह नहीं है। कुछ सेक्टर्स अभी भी बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट है जिसमें बाकी लोगों को आना अलाउड ही नहीं है, जैसे न्यूक्लियर पावर, वो सिर्फ गवर्नमेंट के हाथ में ही है, उसमें बाकी प्राइवेट व्यक्ति कभी नहीं आ सकता। सो, ऐसे लिबरलाइजेशन किया गया जिसके कारण फ्री ट्रेड हुआ, रिसिप्ट्स पेमेंट काफी इजीली एक्सचेंज होने लगे। बट फिर भी बाकी भले ही आपने एलपीजी स्कीम लाए, ये जो कानून था ना ये बहुत स्ट्रिक्ट था, 1973 का कानून बहुत स्ट्रिक्ट था अभी भी, और इसीलिए फिर 99 में इनको लगा कि नहीं अपने को foreign exchange का भी एक अलग कानून लाना चाहिए, हमने इसको रेगुलेट नहीं करना चाहिए, सिर्फ हमने एक ओवरव्यू करना चाहिए कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, सिर्फ कुछ जगह हमने रेगुलेशन लगाना चाहिए, बाकी सबको हमने फ्री मूवमेंट अलाउ करना चाहिए। और इन्होंने फिर 99 में FEMA का निर्माण किया, तो foreign exchange management act 99 में एनेक्ट हुआ था और ये चालू हुआ था फर्स्ट जून 2000 से, जिसमें foreign exchange के बारे में पूरे ट्रांजेक्शन्स की जानकारी थी, कौन से ट्रांजेक्शन्स परमिटेड है, कौन से प्रोहिबिटेड है और कौन से आप परमिशन लेके कर सकते हो। सो कुछ कुछ फ्रीली परमिटेड होंगे, कुछ परमिशन लेके परमिटेड होंगे। किसकी परमिशन लगती है? तो दो जनों की यहाँ पे कंट्रोल है। सो डुअल कंट्रोल में चलता है ये, जैसे जीएसटी डुअल कंट्रोल मैकेनिज्म में चलता है, तो यहाँ वैसे डुअल कंट्रोल में एक आरबीआई है, आरबीआई का कंट्रोल क्योंकि पैसे से रिलेटेड बात होती है, दूसरा गवर्नमेंट है। सो, आपको पता है RBI is a separate body, government is a separate thing, ठीक है। तो गवर्नमेंट अलग है, आरबीआई अलग है। RBI is a statutory body, वो सरकार नहीं है, तो आरबीआई आरबीआई के एक्ट में कवर होती है। सो, भले ही काफी हद तक के इन्फ्लुएंस सरकार करती है उसमें, लेकिन फिर भी आरबीआई एक सेपरेट एंटिटी है। सो, वो गवर्नमेंट नहीं मानना चाहिए हमने उसको। जैसे सेबी है, SEBI is a separate body, so वो एक अलग एंटिटी है, तो वो भी एक एक्ट में बनी है। एलआईसी एक सेपरेट एक्ट में बनाई गई है, वैसे आरबीआई भी एक सेपरेट एक्ट में क्रिएट किया गया है, ठीक है। सो वही दिया है कि free permit, permitted free movement of foreign exchange in connection to trade related receipts and payments as well as foreign investment in various sectors. This increased the flow of foreign exchange to India and consequently foreign exchange reserves increased substantially. इसके बाद से कभी हमको foreign exchange की दिक्कत नहीं आई। ऐसा कभी नहीं हुआ कि अपने पास रिजर्व्स इतने नहीं है कि हम इंपोर्ट कर पाए, तो अपने पास हमेशा से बहुत रिजर्व्स हैं। फिर भी हम लोग डिस्करेज करते हैं कि इंपोर्ट कम से कम हो, क्योंकि इंपोर्ट करते हैं तो फॉरेन रिजर्व्स हम यूज करेंगे वो बाहर चले जाएंगे, हम पे करेंगे डॉलर्स में। जबकि हम एक्सपोर्ट करेंगे तो हमने गुड्स बाहर बेचा और हमारे पास पैसा आया, फॉरेन करेंसी आई, वो हम बेचेंगे फिर सरकार को, सरकार के पास foreign exchange reserves increase होंगे। तो इसीलिए आप देखना जितने भी कानून है ना, सब कानून एक्सपोर्ट को एनकरेज करते हैं, इंपोर्ट को डिस्करेज करते हैं। अब क्योंकि ग्लोबलाइज्ड इकोनॉमी है इसीलिए हम ऐसा नहीं बोल सकते जैसे हमको कई बार लगता है मोदी जी सीधा सीधा मना क्यों नहीं कर देते कि चाइना के गुड्स अलाउड नहीं रहेंगे। सो ऐसा अलाउड नहीं है, क्योंकि इंटरनेशनल लॉज होते हैं जिसके हिसाब से अगर ऐसा किसी ने किया तो फिर पूरा इंटरनेशनल ट्रेड ही बंद हो जाएगा, हर व्यक्ति बोलेगा हम इससे नहीं खरीदेंगे, उससे नहीं खरीदेंगे, इसीलिए ऐसा बैन लगाना अलाउड नहीं है। इसीलिए वो अपने को अपील करते हैं। तो मोदी जी बोलते हुए पाए जाते हैं, भाई और बहनों आप लोगों ने आप लोगों ने इंडियन गुड्स यूज करना चाहिए। तो इसीलिए बहुत सारी मुहिम चलाई थी, मेक इन इंडिया चलाया गया था, फिर गो लोकल फॉर वोकल बताया गया था। सो, उनका मकसद है कि आप लोग खुद से यहाँ पे गुड्स खरीदो, गुड्स बनाओ बाहर से खरीदने के बदले। बट इसमें भी काफी तकलीफ है क्योंकि जो गुड्स बनाने की मशीन्स आती है वो अल्टीमेटली आती है चाइना से। सो, भले इनफैक्ट अपना जो इम्पोर्ट है ना, ये कैपिटल गुड्स का ज़्यादा इंपोर्ट है अपने यहाँ। अगर आप उसका डेटा देखोगे ना तो कैपिटल गुड्स ज़्यादा इंपोर्ट होते हैं अपने यहाँ, और ये जो बाकी के जो गुड्स रहते हैं जो अपन यूज़ कर रहे हैं कंजम्पशन के लिए, तो कंज्यूमेबल्स का इंपोर्ट कम रहता है। सो इनफैक्ट हम लोग यहाँ से एग्रीकल्चरल गुड्स एक्सपोर्ट करते हैं, जितने एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है, जैसे संतरा है अपने यहाँ से एक्सपोर्ट होता है। और दिक्कत यह है कि यही चीज़ खरीदते हैं फिर ऑस्ट्रेलिया वगैरह वाले खरीद लेते हैं, वो लोग पैकिंग में बहुत माहिर है, ऊपर से वो फोम वगैरह लगाएंगे, वही चीज़ अपने को बेच देंगे डबल भाव में। सो ये होता है। तो एक्चुअल में ये भी तकलीफ ही है एक, और इसीलिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट के ऊपर तो कंट्रोल किया ही जाता है। इसमें भी आप देखना एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स और एक्सपोर्ट ऑफ सर्विसेज दोनों में अलग अलग बेनिफिट्स दिखते हैं आपको, क्योंकि एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स में हमारे गुड्स यहाँ से जाते हैं, बदले में foreign exchange आएगा। सर्विसेज में सिर्फ हम सर्विस देते हैं और foreign exchange आता है। तो इसीलिए कौन सी चीज को ज्यादा प्रेफर करेगी सरकार? सर्विसेज को। इसीलिए आप देखना कानून में कई बार रहता है कि एक्सपोर्ट ऑफ सर्विसेज को प्रेफर किया जाता है, क्योंकि अगर एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स कर रहे हैं उसमें भी तकलीफ है, कि गुड्स तो जा ही रहे ना, हमारे रिसोर्सेज तो जा ही रहे, लेकिन अगर सर्विस एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो कोई रिसोर्स नहीं जाता हमारा। अगर कोई मेरी सर्विस ले रहा है, यूएस में बैठा है, मैं उसको सर्विस देता हूँ, एडवाइस वगैरह देता हूँ, कंसल्टेंसी देता हूँ, उससे फीस चार्ज कर लेता हूँ, तो इसमें कोई रिसोर्सेज जा नहीं रहे बाहर। सो सिर्फ मैं इंटेलेक्ट यूज करके पैसा कमा ले रहा हूँ, तो इसको एनकरेज किया जाता है। सो, वैसे एक्सपोर्ट पूरा ही एनकरेज किया जाता है, बट उसमें भी अगर हमारे पास चॉइस हो तो एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस को ज़्यादा एनकरेज करते हैं और एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स को कम करते हैं, और इंपोर्ट को हम डिस्करेज करते हैं। हम चाहते हैं लोग इंपोर्ट ना करें, क्योंकि इंपोर्ट करेंगे तो फॉरेन रिजर्व्स हमारे डिप्लीट होंगे, एक्सपोर्ट करेंगे तो रिजर्व्स बढ़ेंगे अपने, ठीक है। सो ये कुछ बेसिक पॉइंट्स है, ये सब एग्जाम में नहीं पूछेंगे, बट क्या ये पता होना चाहिए, ये सब कहानी पता रहेगी तब आप एक्ट को ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं। तो हम अभी रीजन देख रहे हैं कि ये कानून क्यों बनाया गया है। Salient features of the act. अब ये ट्रांजेक्शन्स किस व्यक्ति के लिए है? सो, अगर आप भारत में बिजनेस कर रहे हैं, भारत में गुड्स खरीदते हैं और भारत में बेच देते हैं, तो क्या foreign exchange इन्वॉल्व होगा क्या? तो नहीं होगा, तो वहां पे ये एक्ट अप्लाई नहीं होता। वैसे ही अगर कोई फॉरेनर है, मेरा एक फ्रेंड है, कौन है, हाँ एलॉन है, एलॉन बाहर ही गुड्स खरीदता है, बाहर ही बेच देता है, भारत से कोई लेना देना नहीं, उसके कोई चीज यहाँ पे नहीं बेची जाती। ऐसे केसेस में again foreign exchange management act की जरूरत नहीं है। हमको इसकी जरूरत कब पड़ेगी? जब एक बाहर का व्यक्ति, अगर कोई फॉरेन के फॉरेन फॉरेन कंट्री का व्यक्ति ये अगर भारत में, India में कोई ट्रांजैक्शन करेगा तो यहाँ पे, तो इसको हम नाम देते हैं, आपको पता ही है वैसे, इसको नॉन रेसिडेंट बोलते हैं हम, नॉन रेसिडेंट व्यक्ति। अगर एक नॉन नॉन रेसिडेंट, इंडियन नहीं बोल रहा हूं मैं, इंडियन हो जरूरी नहीं, नॉन रेसिडेंट अगर भारत में किसी रेसिडेंट से कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है तो फिर यहां पे foreign exchange इन्वॉल्व होता है। और उसी प्रकार से अगर ये व्यक्ति रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट से कोई ट्रांजैक्शन कर रहा है तो फिर यहाँ पे foreign exchange इन्वॉल्व होता है। इसकी जरूरत नहीं कि ये व्यक्ति बाहर रहे, हो सकता है कि भारत में आके ट्रांजैक्शन कर रहा है तो भी वो हमारे लिए है नॉन रेसिडेंट। तो ऐसे केसेस में foreign exchange management act काम करता है, जहां पे कहीं ना कहीं फॉरेन करेंसी इन्वॉल्व हो जाती है, डॉलर्स वगैरह इन्वॉल्व हो जाते हैं। ऐसे केसेस में जरूरी नहीं सिर्फ डॉलर, और भी कोई करेंसी हो सकती है, येन हो सकता है, सो येन भी फॉरेन करेंसी है, यूरोज हो सकते हैं, या फिर आ, समझो पाउंड्स हो गए, तो कोई भी फॉरेन करेंसी इन्वॉल्व हो गई तो वहां foreign exchange management act आपको फॉलो करना है। सो ये बेसिकली ट्रांजेक्शन्स को रेगुलेट करता है। और कौन से ट्रांजैक्शन? ऐसे ट्रांजैक्शन जो नॉन रेसिडेंट और रेसिडेंट के बीच में होंगे। अगर दो रेसिडेंट ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो वहां कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ foreign exchange management act नहीं लगता। उसी प्रकार से अगर दो नॉन रेसिडेंट बाहर कहीं डील कर रहे हैं तो यहाँ पे भी हमारा foreign exchange management act नहीं लगता। लेकिन जब एक नॉन रेसिडेंट और रेसिडेंट के बीच कॉन्ट्रैक्ट होंगे, ट्रांजैक्शंस होंगे, तो वहां पे ये अप्लाई होता है। तो पहले वही बताया Salient features में, सबसे पहला पॉइंट है कि ये कब अप्लाई होता है। तो regulation of transaction between residents and non residents, तो तब लगेगा जब एक रेसिडेंट नॉन रेसिडेंट से ट्रांजैक्शन कर रहा है या नॉन रेसिडेंट रेसिडेंट से ट्रांजैक्शन कर रहा है। अब ये भी डिफाइन किया है कि रेसिडेंट कौन है, नॉन रेसिडेंट कौन है, ये सब डिफाइन किया है। दूसरी चीज, अगर नॉन रेसिडेंट भारत में आके, ये व्यक्ति भारत में आके अगर कोई इन्वेस्टमेंट कर रहा है, समझो वो यहाँ प्रॉपर्टी खरीदना चाहता है, कोई नया बिजनेस चालू करना चाहता है, ऐसे केसेस में again foreign exchange management act apply होगा। या फिर भारत का व्यक्ति बाहर जाके, दुबई जाके मैं फ्लैट खरीदना चाहता हूँ, सो खूब पैसा है अपने पास, ऐसे जेब से दस रुपए निकालता हूं मैं तो पच्चीस तीस हजार ऐसे ही गिर जाते, खूब अमीर हूं मैं। सो <clears throat> हाँ, अंबानी मेरे यहाँ आता है कभी कभी, तो बोलता है सर टाइम है क्या आपके पास, तो होता है। तो खैर अनिल अंबानी तो आ ही सकता है, मुकेश मुकेश तो नहीं आएगा। सो <clears throat> अनिल तो ठीक है, चलो दोस्त है तो डुबा रहा है सबको, अनिल डुबा रहा है तो मुकेश चल रहा है अच्छे से। तो खैर, सो मैं अगर दुबई में जाके फ्लैट खरीद, दुबई में मिलते हैं आपको, अलाउड है, दुबई में आप फ्लैट खरीदना चाहो तो खरीद सकते हैं। सो ज़्यादा पैसा भी नहीं लगता, तो वैसे महंगे महंगे भी है वहाँ फ्लैट, अगर आप दुबई में जाओगे तो पंद्रह बीस करोड़ में फ्लैट मिल जाएंगे, बाकी सस्ते भी मिल जाएंगे आपको। अगर समझो वहाँ फ्लैट खरीदना है तो आपको सिर्फ एक आध करोड़ में भी मिल जाएगा। तो सिर्फ यानी इसीलिए सिर्फ बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आप मुंबई से कंपेयर करो तो मुंबई में भी वही रेट है। सो एक करोड़ रुपए फ्लैट के लग ही जाते हैं। तो मुंबई छोड़ो, अपने यहाँ भी अभी हो रहे हैं वैसे। सो नागपुर में भी वही रेट चल रहे हैं अभी। तो मेरा एक दोस्त है बिल्डर, उसने अभी एक नई स्कीम निकाला, उसमें हर फ्लैट की एक करोड़ दस लाख की कीमत रखा है उसने, थ्री बी एच के, वैसे वहाँ वन बी एच के मिलेगा। सो मुंबई में <laughs> तो अपने यहाँ थ्री बी एच के मिल जाते हैं, लेकिन एक करोड़ के ऊपर जाते हैं। सो एक करोड़ में दुबई में भी मिल जाएगा आपको। <clears throat> सो यहाँ पे भी फॉरेन एक्सचेंज इन्वॉल्व है। सो बहुत अच्छे अच्छे कानून है, अपने को पता नहीं होते। आपको पता है, आप अगर भारत के सीए बन जाओगे, फिर आप सिंगापुर जाके सिर्फ छह महीने रह लोगे तो आपको वहां के सीए की डिग्री दे देते हैं वो लोग। हाँ सच में, आपको एग्जाम भी नहीं देना है। तो अपने सीए का महत्व बहुत है, खतरनाक लेवल पे। बहुत सारे देश में ऐसा है कि आपने यहाँ पे सिर्फ आपने सीए क्लियर कर लिया तो बाहर के आपको सीए बनने के लिए पूरे पेपर नहीं देना पड़ेगा, सिर्फ दो पेपर दे दो सीए बन जाओ, तीन पेपर दो सीए बन जाओ, ऐसा है।
सच में है, जैसे सीमा वगैरह के कोर्स होते हैं, सो, अ, उसमें भी अलाउड है कि सीए अगर है तो आपको बहुत सारे पेपर एग्जेम्प्ट रहेंगे, क्योंकि वो ये मानते हैं कि आपके यहाँ का सीए इतना डिफिकल्ट है कि वो अगर कर लिया है तो हमारे यहाँ ये पेपर देने की उसको जरूरत ही नहीं है, चिल्लर है उसके लिए। सो वो सिर्फ गिनती के वहाँ का जैसे टैक्सेशन अलग होगा तो वहाँ का टैक्सेशन का पेपर देना पड़ेगा, लॉ का पेपर रहेगा, सो वैसे वाले पेपर अलाउड, अ, देना पड़ता है, बाकी तो अलाउड है आपको, ऐसे ही आप सीए बन जाओगे वहाँ के। सिंगापुर में उन्होंने बोला कि जरूरत ही नहीं है। बीच में प्रेसिडेंट आए थे पिछले, अ, दो महीने हो गए, दो महीने पहले अपने नागपुर में आए थे, सो उन्होंने खुद ये बताया था कि हमारे अभी ट्रीटी चालू है बोले, जिसमें सिंगापुर वाले आए थे, अभी वो जी ट्वेंटी वगैरह चल रहा है तो उसमें अपने भी यहाँ पे लोग आते रहते हैं, तो वो लोग जब आए थे और अपने यहाँ अकाउंटेंट्स मीट हुआ था एक, तो अकाउंटेंट्स मीट में सब दूसरे देश के भी जो सीए के लेवल के इंस्टीट्यूट है वहाँ के जो बड़े-बड़े लोग हैं, प्रेसिडेंट्स वगैरह, वो लोग आए थे। तो वहाँ के उन्होंने बोला, बोलते सिंगापुर वालों ने कि आपके यहाँ का सीए जो है वो बहुत ही ज़्यादा, अ, टैलेंटेड है, उसको बहुत सारी जानकारी होती है, इतनी सारी चीज़ें पढ़ा होता है। तो हमारे यहाँ हम ऐसा रेगुलेशन ला रहे हैं कि आप अगर सीए है और यहाँ आके रह लेते हैं सिर्फ छः महीने, तो आप यहाँ के सीए करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इतने अच्छे, अ, रेगुलेशंस भी हैं। सो अपने यहाँ की वैल्यू बहुत है और डिफिकल्ट भी नहीं है। तो डिफिकल्ट नहीं है सीए, सिर्फ कोर्स वास्ट है, जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ, डिफिकल्ट नहीं है। सो आपको हर चीज़ समझेगी, सिर्फ कोर्स ही वास्ट है। सो बस वो पढ़ना पड़ता है अपने को। यूपीएससी वगैरह से तो बहुत ईजी है, यूपीएससी बहुत ही डिफिकल्ट होता है। सो यूपीएससी हो गया या, आ, और भी ऐसे एग्जाम्स है, आईआईटी वगैरह के लिए क्या होता है वो, हाँ जे डबल ई, वो सब काफ़ी डिफिकल्ट होते हैं। सो उसमें क्योंकि परसेंटाइल सिस्टम होता है ना, उसमें ऐसा है कि अपन अच्छे हैं लेकिन अपने से कोई अच्छा है तो वो सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ अच्छा है कि अपन अच्छे हैं ना, बस अपने को उसी पे फोकस करना है, अपने को दूसरे पे फोकस नहीं करना। वहां दूसरों पे भी फोकस करना पड़ता है। इसी फिर, इसीलिए फिर आप देखते हैं चतुर वो मैगजीन डालता है लोगों के रूम में <laughs> क्योंकि परसेंटाइल सिस्टम है। सो, अपने यहाँ ऐसा करने की जरूरत नहीं है, अपने ऊपर फोकस करो और आगे बढ़ो, खुद ही हम अपने कॉम्पिटिटर हैं, लेकिन बाकी जगह दूसरे कॉम्पिटिटर होते हैं, तो ये सबसे अच्छा है। सो, आप, अ, अ, आपने सीरीज देखे होंगे वो अमेजॉन मिनी टीवी पे सीए के ऊपर भी है, हाफ सीए, सो उसमें भी ये सब चीजें बताई हुई है। तो एक्चुअल में वो फैक्ट बताया है, तो आपको पता ही है, अब आप आ चुके हैं सीए में तो आपको पता है वो चीज। सो <clears throat> तो खैर तो चलो वापस आते हैं। तो ये ऐसे फॉरेन में आप अगर जाके रहते हैं तो आपको वहां पे भी ट्रांजेक्शन तो करना ही पड़ेगा। जैसे आप सिंगापुर जाना चाहते हैं, वहां के सीए बनना चाहते हैं, वहां जाके रहना पड़ेगा। तो वहां जाके अगर आप कोई प्रॉपर्टी वगैरह ले रहे हैं, वहां जाके रह रहे हैं, तो ये भी foreign exchange management में कवर होता है। तो सेकेंड पॉइंट वही बोल रहा है। पहला पॉइंट है transactions between residents and non residents, दूसरा investment in India by non resident, या फिर overseas investment by Indian residents. So overseas यानी सात समुंदर पार, ओवरसीज समुंदर पार। तो एक गाना भी है इसमें, सात समुंदर पार में, हाँ बस बस बस। तो तो अगर आप किसी के पीछे सात समुंदर पार जाते हैं और वहां जाके आप कुछ मकान वकान खरीदते हैं, so Indian resident overseas investment कर रहा है तो foreign exchange management act apply होगा, ठीक है। फिर कौन कौन से फ्रीली परमिसिबल ट्रांजेक्शन्स हैं ऑन करंट अकाउंट। अब यहां भी करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन्स डिफाइन किए हैं। करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन यानी जो करंट नेचर के होते हैं, जैसे ट्रेड वगैरह के हैं, खरीदना बेचना ये सब। कैपिटल अकाउंट यानी बाहर जाके प्रॉपर्टीज वगैरह खरीद रहे हैं, कैपिटल अकाउंट। इतना ही नहीं है, डीप में जाएंगे अपन, ये सिर्फ बेसिक हो गया, लेकिन अपन डीप में इनकी डेफिनेशन समझेंगे। सो करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन्स ज्यादातर जो है ना वो फ्रीली परमिसिबल है। Freely permissible current account subject to reasonable restrictions that may be imposed. So general rule एक निकलता है, जो करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन होते हैं ना वो ज्यादातर परमिटेड होते हैं अनलेस उनको रोका जाए। वहीं कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन ये जनरली प्रोहिबिटेड होते हैं अनलेस स्पेसिफिकली परमिट किया जाए, ठीक है। सो फ्रीली परमिसिबल होते हैं करंट अकाउंट ट्रांजेक्शन, जबकि जो कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन होते हैं उसमें गवर्नमेंट का, सेंट्रल गवर्नमेंट एंड आरबीआई का कंट्रोल होता है। तो डुअल कंट्रोल है यहाँ, कुछ चीजों के लिए आरबीआई की परमिशन लगती है आपको, कुछ चीजों के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट की। बाकी कुछ और बेसिक पॉइंट से भी डील करता है, जैसे अगर आपने एक्सपोर्ट किया तो उसका जो पैसा है उसको किस प्रकार से रियलाइज करना और उसको कैसे भारत में लेके आना। रिपैट्रिएशन मीन्स लेके आना, सो ट्रांसफर, लेके आना, पैसे को लेके आना। सो एक्सपोर्ट का पैसा कैसे क्या आप ले सकते हो, तो आप डॉलर्स अगर खरीदते हो तो डॉलर्स को घर पे नहीं रख सकते, आपको तुरंत कन्वर्ट कर लेना पड़ता है इनटू रुपीज, या फिर कुछ ऐसे अकाउंट्स खोलना पड़ता है जिसमें आपको अलाउड होता है फॉरेन करेंसी रखना, ठीक है। सो वो भी देखेंगे अपन ऐसे कौन कौन से अकाउंट्स होते हैं। फिर dealing in foreign exchange through authorised person. आपको अगर फॉरेन एक्सचेंज डील करना है तो आप ऐसे लोकली किसी से भी डील नहीं कर सकते। मेरे पास डॉलर्स पड़े हैं, आपको रुपीस चाहिए, आप आके मेरे को डॉलर देते हैं, मैं रुपी दे दूं, ये नहीं चलेगा, इट इज नॉट अलाउड. इसके लिए आपको डील करना है तो आपको ऑथोराइज पर्सन से डील करना पड़ता है। ऑथोराइज पर्सन यानी कौन? तो जैसे कि बैंक्स, जितने भी इंडियन बैंक्स है वो सब ऑथोराइज पर्सन में कवर होते हैं। कुछ छोटे मोटे छोड़ दिए अगर तो, जैसे कोई कोऑपरेटिव होगा छोटा मोटा तो वो नहीं आएगा, लेकिन बाकी सब जो बैंक्स है वो ऑथोराइज पर्सन में कवर होते हैं, उनको लाइसेंस दिया गया है आरबीआई के द्वारा ऑथोराइज पर्सन करके। सो ऑथोराइज पर्सन के थ्रू ही आपको डील करना है, जिसमें ऑथोराइज डीलर आता है। ऑथोराइज डीलर यानी यही बैंक वगैरह जो है ये ऑथोराइज डीलर्स होते हैं। फिर कुछ लोग होते हैं जो ऑथोराइज डीलर तो नहीं है बट वो मनी चेंजर है। वैसे ये सब डिफाइन किया है ऑथोराइज पर्सन, बट आपके कोर्स में डेफिनेशन नहीं है, मैंने बहुत डीप में डिफाइन किया है, मैंने जैसा बताया आपको पूरा हंड्रेड परसेंट चीज नहीं है कोर्स में। तो ऑथोराइज पर्सन में ऑथोराइज डीलर, उसको बहुत सारी चीजें अलाउड होती है। जैसे आप अगर बैंक जाएंगे तो फॉरेन करेंसी लोन्स वगैरह भी ले सकते हैं, फॉरेन करेंसी का कुछ पेमेंट करना है वो कर सकते हैं, डीडी बनवा सकते हैं, बट मनी चेंजर को उतनी अथॉरिटी नहीं होती। ऑथोराइज पर्सन में मनी चेंजर भी आता है, मनी चेंजर को सिर्फ इतना अधिकार है कि आप foreign exchange को लेके उसको इंडियन करेंसी दे सकते हैं। जैसे मैं समझो गोवा में जाके बिजनेस कर रहा हूँ, बिजनेस कर रहा हूँ, सो सो मैं गोवा जाके बिजनेस कर रहा हूँ, मेरी होटल है वहां पे। अब मेरे यहाँ खूब सारे रशियन और बहुत सारे <laughs> अरे तो आते हैं। अभी मैं गया था पिछले महीने, तो सही में मैं गया था तो आ, मैं नॉर्थ गोवा में गया था। अरे तो वहां पे पूरे मेरे होटल में पूरे रशियंस ही थे, सो वहाँ इंडियंस जाते ही नहीं, महंगा पड़ता है बोले, इसीलिए अकेला नहीं गया था मैं। तो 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 वहां पे क्या होता है, उन लोगों के पास कई बार फॉरेन करेंसी होती है, बट वो फॉरेन करेंसी को यूज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बाहर जाके उनको कोई अगर एक्टिविटीज करना है, कुछ खाना पीना है, तो फॉरेन करेंसी थोड़ी यूज होगी, वो डॉलर में पे नहीं कर सकते रेस्टोरेंट में। तो होटल वाले ने एक लाइसेंस लेके रखा है मनी चेंजर का। दैट मीन्स होटल में जाके वो कैश दे सकते हैं अपनी फॉरेन करेंसी, उसके बदले वो इंडियन करेंसी ले सकते हैं। सो, ऐसे लाइसेंस बाकी लोग भी ले सकते हैं। जैसे टूरिस्ट वाली जो प्लेसेस होती है वहां पे होटल्स हो गई, या कोई ऐसी कंपनी है जो टूरिज्म ही चलाती है, वो पूरा यही काम करती है, फॉरेन में टिकट्स वगैरह करवाना, वहाँ का आ, लोगों को वहाँ पे रहने खाने की व्यवस्था करके देना, तो ऐसी सब कंपनीज कई बार मनी चेंजर का लाइसेंस लेके रखती है। सो, ये भी ऑथराइज पर्सन है। सो ऑथराइज डीलर जैसे बैंक्स वगैरह हो गए, ये मनी चेंजर, बाकी लोग जिनको लाइसेंस मिला है वो सिर्फ मनी चेंज कर सकते, वो फॉरेन करेंसी लोन वगैरह देना ये सब काम नहीं कर सकते, लोन्स गारंटीज ये सब नहीं कर सकते। ऑथराइज डीलर सब कर सकता है। And offshore banking unit, offshore banking unit यानी भारत के बाहर के जो बैंक्स होते हैं वो, सो वो भी ऑथराइज पर्सन में कवर होते हैं। ठीक है, आप बाहर गए, आपने रुपीज लेके गए थे, अब आपको जरूरत है कि वहां पे आपको डॉलर्स चाहिए, तो आप वहां पे रुपीज ट्रांसफर करके बैंक वाले को और उससे ऑफशोर बैंक को आप रुपीज ट्रांसफर कर देंगे, उससे फॉरेन करेंसी ले लेंगे, तो ये भी अलाउड है। ठीक है, तो आपको अगर कभी भी foreign exchange में डील करना है तो हमेशा ऑथराइज पर्सन से ही करना पड़ता है। अगर ऑथराइज पर्सन नहीं है तो आप उससे फॉरेन करेंसी डील नहीं कर सकते। फिर ये सब आपके कोर्स में अगेन नहीं है। Adjudication and compounding of offences, अगर कोई गुनाह करता है, फॉरेन करेंसी में ट्रेड करता है विदाउट फॉलोइंग दी रूल्स, तो ऐसे केसेस में उसके ऊपर क्या क्या सजा हो सकती है, उसका ऑफेंस कैसे क्या कंपाउंड हो सकता है। कंपाउंडिंग का मतलब है सेटलमेंट, तो सेटलमेंट ऑफ ऑफेंसेस वगैरह कई बार सेटलमेंट किया जा सकता है, जिसमें क्रिमिनल लाइबिलिटी को हटा दिया जाता है और सिर्फ पैसा देके बेल वगैरह देके बाहर कर देते हैं, तो ये सब। फिर investigation of offences by directorate of enforcement, जो ईडी होता है, ईडी यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करता है। जितने भी foreign exchange के कानून है सब में ईडी को पावर है। सो सिर्फ यही नहीं, जैसे पीएमएलए में भी ईडी को पावर्स दिए गए हैं। ठीक है, prevention of money laundering act, so उसमें भी जो मनी लॉन्ड्रिंग होती है, पैसे को बाहर ले जाते हैं, तो लॉन्ड्रिंग यानी ब्लैक मनी को वाइट करना, तो जनरली उसको बाहर से घुमा फिरा के वापस लेके आ जाते हैं, तो मनी लॉन्डर करना भी क्राइम है। सो ऐसे केसेस में भी ईडी जो है इसको पावर दिया गया है इन्वेस्टिगेशन का। वैसे ही स्पेशल प्रोविजंस है स्पेशल डायरेक्टर के पास अपील करने के, appeal provisions including special director appeals and appellate tribunal. So आप अगर डायरेक्टरेट से सेटिस्फाइड नहीं है कि उसने जो किया गलत है तो आप अपील कर सकते हैं स्पेशल डायरेक्टर ऑफ अपील्स या फिर ट्रिब्यूनल के पास। तो ट्रिब्यूनल ये एक प्रकार की जुडिशियल जैसी अथॉरिटी होती है, ट्रिब्यूनल कोर्ट जैसा काम करता है। हर कानून में आपको दिखेगा, जितने भी कानून है ज्यादातर बड़े जो कानून है उनमें आपको दिखता है कि ट्रिब्यूनल बनाया जाता है। जैसे कंपनी में कंपनीज एक्ट में कंपनीज ट्रिब्यूनल है, national company law tribunal, income tax में इनकम टैक्स एपेलेट ट्रिब्यूनल है। सो ये ट्रिब्यूनल का मतलब क्या होता है, वहां पे सिर्फ उतनी ही केसेस जाती है जो उस एक्ट में होगी, सो बाकी की केसेस नहीं जाती। इससे उनका समय बचता है और ज्यादा अच्छे तरह से डिसीजन होता है। आप नॉर्मल कोर्ट में जाओगे तो क्या होता है, तो तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख वो चलते रहती है। आपने देखा होगा मूवीज में सनी पाजी चिल्ला रहे हैं कि तारीख पे तारीख, तो वहां पे इतने केसेस पड़े हैं कि वो कभी रिजॉल्व ही नहीं हो पाते, बीस बीस साल लग जाते हैं डिसीजन होने को। लेकिन यहाँ पे ट्रिब्यूनल इसीलिए बनाए जाते हैं ताकि ट्रिब्यूनल अगर है तो वहां पे सिर्फ foreign exchange की, FEMA की केसेस जाएगी और वो इजीली जल्दी जल्दी डिसाइड होते जाएगी। तो इसका मकसद होता है जल्दी डिसीजंस होना। सो ये जनरली बनाती है सरकार, सरकार को अधिकार होता है ट्रिब्यूनल बनाना, बट एक बार ट्रिब्यूनल का निर्माण हो गया तो tribunal becomes a judicial authority, quasi judicial, जैसे कि जुडिशरी है तो सरकार के कंट्रोल में नहीं आती। कल की क्लास में मैंने आपको बताया था तीन पिलर्स के बारे में, so parliament, government and judiciary. तो ये जुडिशरी वाले पिलर में कवर होता है। कई बार आपको दिखेगा इनकम टैक्स में झगड़ा हुआ, असेसी है और इनकम टैक्स ऑफिसर है, अब ट्रिब्यूनल डिसीजन देगा, भले वो इनकम टैक्स अपीलेट ट्रिब्यूनल है, बट उसका ये मतलब नहीं वो इनकम टैक्स ऑफिसर के फेवर में डिसीजन दे, वो निष्पक्ष भाव से दोनों पार्टी को सुन के डिसीजन देता है, जैसे कोर्ट करता है। सो गवर्नमेंट ने बनाया तो ऐसा नहीं गवर्नमेंट के फेवर में डिसीजन देंगे, सो गवर्नमेंट बनाता जरूर है बट बनने के बाद वो क्वासी जुडिशियल हो जाता है, वो जुडिशरी वाले पिलर में कवर होता है। सो वहां पे फिर डिसीजंस होते हैं। ये कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं जिनका आपको एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंस नहीं है, बट हमको आगे पढ़ने के लिए जरूरी चीज है। अब हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे। Enforcement एग्जाम के लिए अगेन काम का नहीं, अभी तक जो भी पढ़े ये एग्जाम में कुछ नहीं आने वाला, ये सिर्फ बेसिक आइडिया अपन क्लियर कर रहे हैं। Enforcement कैसे होगा, FEMA कैसे फॉलो किया जाता है, कौन कौन कंट्रोल करता है इसमें, तो RBI exercises control over foreign exchange transaction. Enforcement of FEMA has been entrusted to separate enforcement directorate formed for this purpose. So RBI का मेन कंट्रोल है, बट कई जगह पे आपको दूसरे अथॉरिटीज भी कंट्रोल करते दिखेगी जो सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में आती है।
इसको कैसे पढ़ते हैं हम, तो इसमें भी सबसे पहले एक एक्ट है, foreign exchange management act. But act में सब चीज नहीं लिखी होती, इसके लिए आपको साथ में रूल्स एंड रेगुलेशंस भी पढ़ना पड़ता है। जैसे आपने अब कंपनीज एक्ट पढ़ा है फाउंडेशन लेवल पे, तो आपको पता है कंपनीज एक्ट के साथ रूल्स भी पढ़ना पड़ता है, तो वो रूल्स पढ़ के आपको एक्ट समझ में आएगा। जैसे फॉर्म कौन सा लगता है कंपनी बनाने को, वो एक्ट में नहीं लिखा होता, वो रूल्स में लिखा होता। फिर कितनी फीस लगेगी वो सब एक्ट में नहीं लिखा होता, मैनर क्या है वो सब इसमें नहीं लिखा होता, वो सब रूल्स में होता है। सो रूल्स और रेगुलेशंस। वैसे ही नोटिफिकेशंस एंड सर्कुलर्स, कई बार नोटिफिकेशन निकालती है सरकार कोई पर्टिकुलर चीज से रिलेटेड, तो वो सब भी पढ़ना आपको जरूरी होता है। इसके बाद मास्टर डायरेक्शंस निकले एंड एफएक्यूज है, ये सब पढ़ना पड़ता है, आपको अलग अलग पढ़ने की जरूरत नहीं, हम एक एक करके पूरा पार्ट साथ में ही देखेंगे। फिर रूल्स और रेगुलेशन में एक हल्का सा फर्क है। रूल्स जो है ना, ये ministry of finance government of India बनाती है, सो रूल्स गवर्नमेंट को बनाने का पावर है, जबकि रेगुलेशंस जो है ये आरबीआई बनाती है। सो रूल्स और रेगुलेशन में जनरली भी ये दो डिफरेंस होते हैं। वैसे आपको मैं पढ़ाऊंगा जब अपन जनरल क्लॉजेस एक्ट पढ़ेंगे तो रूल्स और रेगुलेशन में हल्का सा फर्क होता है। रूल्स जो होती है ये सरकार या उसकी अथॉरिटी बनाती है, जबकि रेगुलेशंस जो होते हैं ये एक सेपरेट अथॉरिटी बनाती है। जैसे सेबी जो बनाएगी उसको रूल्स नहीं बोलेंगे हम, SEBI is a separate authority, वो रेगुलेशन होंगे। आरबीआई ने जो बनाया वो रेगुलेशन है, क्योंकि वो सरकार नहीं बना रही, सरकार की एक बनाई गई संस्था है वो उसको बना रही है, तो उसको हम बोलते हैं रेगुलेशंस। ठीक है। सो ऐसा छोटे छोटे फर्क होते हैं, जैसे एक्ट और ऑर्डिनेंस, ऐसा भी होता है, कई बार ऑर्डिनेंस वर्ड यूज होता है, तो एक्ट और ऑर्डिनेंस में भी फर्क होता है। सो, खैर बाद में बताता हूँ, जब अपन कंपनी लॉ पढ़ेंगे उसमें आएगा ये सब, सो, मैं बताऊंगा ऑर्डिनेंस क्या होता है। फिर broad structure of FEMA, FEMA में हमको क्या क्या देखना है। सो, इसमें सात चैप्टर हैं, जिसमें हमको सिर्फ दो ही चैप्टर पढ़ने को दिए गए हैं। पहला प्रिलिमिनरी, जिसमें डेफिनेशंस वगैरह हैं, preamble है कि ये एक्ट क्या करता है, किस किस को अप्लाई होता है, वो सब दिया है। दूसरा regulation and management of foreign exchange, बस ये बताया। इसके बाद की चीजें हमारे कोर्स में नहीं है। तो वैसे देखें तो टोटल 49 सेक्शंस जो दिख रहे हैं, इसमें से हमको सिर्फ 9 सेक्शन पढ़ना है, 40 सेक्शन हमारे कोर्स में नहीं है। ऑथराइज्ड पर्सन कौन है, मैंने वैसे आपको थोड़ा बहुत समझा दिया जितना काम का है, जिसमें मनी चेंजर भी आ सकता है, तो money changer is also an authorised person, offshore banking unit भी ऑथराइज्ड पर्सन है या नॉर्मल डीलर। फिर कॉन्ट्रावेंशन एंड पेनल्टीज आपको नहीं है। एडजुडिकेशन एंड अपील, अगर किसी ने केस फाइल किया है, हम उससे सेटिस्फाइड नहीं है तो अपील पे कैसे जाना, कहाँ जाना, ये अगेन हमारे कोर्स में नहीं है। Then directorate of enforcement ED, इसके क्या फंक्शंस है, क्या कर सकता क्या नहीं, ये भी नहीं है। एंड मिसलेनियस, तो ये सब हमारे कोर्स में नहीं है। हमको सिर्फ दो चीजें इसमें से पढ़ना है, सेक्शन नंबर वन से लेके नाइन तक के। अब हम शुरुआत करेंगे।
बेसिक पॉइंट्स। पहले बेसिक ये बताया कि एक्ट क्यों बनाया, कब बनाया, और फिर डेफिनेशन है कुछ। तो आज हम इससे रिलेटेड कुछ चर्चा करेंगे। सो, सबसे पहले कोई भी एक्ट होता है ना, उसमें सबसे पहले लिखा होता है कि एक्ट क्यों बनाया गया। जैसे कंपनीज एक्ट ओपन करके देखते हैं अपन। कंपनीज एक्ट में जब आप एक्ट पढ़ना चालू करोगे तो उसमें सबसे ऊपर में लिखा होगा उसका नाम, ये एक्ट का नाम क्या है वो लिखा है पहले तो द कंपनीज एक्ट 2013। फिर ये जो लिखा है an act to consolidate and amend the law relating to companies, इसको हम बोलते हैं preamble. Preamble से क्या पता लगता है? तो इससे हमको पर्पस ऑफ द एक्ट पता लगता है। एक्ट क्यों बनाया, ये एक्ट बनाया पुराना जो कंपनीज एक्ट था उसको जोड़ने के लिए एंड then उसको अमेंड करने के लिए। तो पुराना कंपनीज एक्ट 1956 का जो था ना वो काफी बिखर चुका था छोटे छोटे हिस्से में, क्योंकि 1956 में एक्ट बना, फिर 1988 में मेजर अमेंडमेंट हुए थे, क्योंकि 1956 में ऑनलाइन वगैरह की बात नहीं थी। सो ऑनलाइन उनको पता भी नहीं था, ऑनलाइन का के भी नहीं पता था उनको, सो के नहीं आता है उसमें, पता नहीं था ना उनको, तो उनको नहीं पता था। सो ऑनलाइन नहीं पता था क्योंकि कंप्यूटर ही नहीं थे, कंप्यूटर 1956 में तो बने ही नहीं थे, तो बने ही है 1970s में। सो, ये सब चीज़ें सोचा भी नहीं था उन्होंने और इसीलिए वो सब चीज़ें नहीं लिखी है। फिर ग्लोबलाइजेशन हो गया, इतने सारे चेंजेस हो गए, ये सब चीज़ें बाद में हुई। सन 2000 में ऑनलाइन फाइलिंग वगैरह चालू हुई थी, तो ये फिर से अमेंडमेंट हुआ था, मेजर अमेंडमेंट 2000 में। ऐसे बड़े बड़े अमेंडमेंट हो गए थे, छोटे छोटे तो होते ही हैं, बट कंपनीज एक्ट में बहुत बड़े बड़े अमेंडमेंट हुए थे और इसीलिए वो सबको जोड़ना मकसद था। कंपनीज एक्ट 2013 में पुराने सब एक्ट को जोड़ा और फिर उसको अमेंड किया, तो ये उसका मेन मकसद है। सो ये preamble कहलाता है और डिटेल में हम पढ़ेंगे preamble क्या होता है जब हम जनरल क्लॉजेस पढ़ेंगे एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट पढ़ेंगे। अभी सिंपली ध्यान रखो, preamble ये बताता है कि ये एक्ट बनाने का कानून क्या है, सॉरी मकसद क्या है। सो, मकसद यानी purpose, object of the act, ये पता लगता है आपको preamble से। वैसे यहाँ पे भी preamble लिखा हुआ है, this act aims to consolidate, जोड़ना। सो, ये भी वही काम कर रहा है जो पुराना एक्ट था foreign exchange regulations एक्ट, उसको कंसोलिडेट करना and amend the law relating to foreign exchange. और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? With the objective of facilitating external trade and payments. So जो भारत के बाहर के ट्रेड और पेमेंट है वो करना, and for promoting the orderly development and maintenance of foreign exchange market in India. Bharat के foreign exchange रिजर्व्स बढ़ते जाए, ये भी हमारा एक मकसद है। ठीक है, सो हम चाहते हैं हमारे एक्सचेंज अच्छा हो और जितना foreign exchange हमारा अच्छा होगा उतनी हमारी परिस्थिति अच्छी होती है, ऐसा माना जाता है। ठीक है।
फिर extent and application, again preamble पे क्वेश्चन नहीं आएगा। अब इसके आगे से कुछ कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिस पे क्वेश्चन आना चालू हो सकता है, जैसे कि ये वाला पॉइंट, इस पे कभी कोई क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Extent and application, section 1, कोई भी एक्ट का सेक्शन 1 बताता है ये एक्ट कहाँ कहाँ अप्लाई होगा। So foreign exchange management act extends to the whole of India, पूरे भारतवर्ष में एक प्रकार से लागू होता है। तो जितने भी भारत के कानून है भारत में लगते हैं, पता है आपको, लेकिन ये कानून जो है ना ये भारत के बाहर भी लगता है। सो, भारत के बाहर कब लगेगा? तो अगर कोई भारत के बाहर अगर बिजनेस कर रहे हैं, जैसे फॉरेन कंट्री है और India, यहाँ पे एक कोई व्यक्ति है जो बिजनेस करता है, इसके द्वारा यहाँ एक कोई ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया, मान लो एक फॉरेन ब्रांच बनाई इसने, ब्रांच या कोई कंपनी यहाँ पे उन्होंने चालू किया। वैसे देखा जाए तो ये ब्रांच फॉरेन ब्रांच है तो फॉरेन के कानून अप्लाई होंगे, बट ये ब्रांच क्योंकि ओन्ड बाय इंडियन है, ओन्ड या फिर controlled by a resident in India, अब यहां citizenship is not relevant, citizenship से कोई फर्क नहीं पड़ता, रेसिडेंट होना जरूरी होता है। हो सकता है वो अपने यहाँ का सिटीजन नहीं है बट वो रेसिडेंट है, तो ऐसे केस में फॉरेन ब्रांच को भी FEMA अप्लाई होता है। तो भले ही वो बाहर की ब्रांच है, भारत के बाहर है, जनरल रूल होता है भारत के कानून भारत तक ही लगते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर ये भी कुछ कॉन्ट्रावेंशन करेगा तो FEMA के तहत उसके ऊपर पेनल्टीज हो सकती है। ठीक है, तो इसमें ये एक पार्ट थोड़ा सा अलग है। So in addition it shall also apply to all branches, offices, agencies outside India. So outside India, Bharat के बाहर की कोई ब्रांच वगैरह उसको भी लगेगा, जो कि ओन्ड और controlled by person resident in India है। आप वर्ड्स देखोगे तो सिटीजन वर्ड कहीं नहीं दिखेगा, रेसिडेंट इन India दिखेगा। And also to any contravention there under committed outside India. अगर कॉन्ट्रावेंशन आउटसाइड India भी हो रहा है तो भी भारत के कानून के हिसाब से उसके ऊपर पेनल्टी लग सकती है by any person to whom this act applies. ठीक है, so the scope of the act has been extended to include the branches, offices, agencies outside India. The scope is thus wide enough because the emphasis is on the words owned or controlled. Contravention of FEMA committed outside India by a person to whom this act applies will also be covered by FEMA.
तो ये एक्ट चालू कब हुआ? The Act 1999, 99 का एक्ट है वैसे, लेकिन came into force with the effect from 1 June 2000, vide notification. So इसमें डेट लिखी होती है कि ये एक्ट चालू कब से होगा, तो इन्होंने 1 जून से चालू किया था। तो भले ही 99 में बन गया था, बट ये अप्लाई हुआ था 1 जून 2000 से। तब तक के पुराना जो foreign exchange regulation act था वो चल रहा था 1973 का। अब कुछ डेफिनेशंस हम पढ़ लेते हैं, जिसमें से कुछ कुछ डेफिनेशंस इंपॉर्टेंट रहेगी, कुछ कुछ नहीं रहेगी। ऑथराइज पर्सन वैसे काम की थी, बट अभी आपको क्योंकि उसके बारे में दिया ही नहीं है, सेक्शन 10, 11, 12 ये सब आपको नहीं है कोर्स में, इसीलिए ज़्यादा चांस नहीं है इस पे क्वेश्चन आने के, ठीक है। So authorise person means an authorise dealer, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था आपको कि बैंक वगैरह हो गया, सो ये ऑथराइज डीलर हो गया, या फिर मनी चेंजर भी हो सकता है, जैसे कि होटल्स वगैरह हो गई, उन्होंने लाइसेंस ले लिया है मनी चेंजर का, या ऑफशोर बैंकिंग यूनिट और any other person for the time being authorised under section 10(1। अब 10(1 आपको है नहीं, to deal in foreign exchange और फॉरेन सिक्योरिटीज। तो जिसको भी अधिकार दिया है कि तुम फॉरेन सिक्योरिटीज या एक्सचेंज में डील कर सकते हो, वो व्यक्ति ऑथराइज्ड पर्सन कहलाएगा। और हम अगर, अ, किसी भी foreign exchange में डील करना चाहते हैं तो विदाउट ऑथराइज्ड पर्सन नहीं कर सकते, हमको डीलिंग करना है तो ऑथराइज्ड पर्सन के थ्रू ही करना पड़ेगा। फिर कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन, अब ये वैसे आगे और डीप में पढ़ेंगे हम, ये इंपॉर्टेंट है आपको, अ, याद रखना है ये। आगे हम सेक्शन सी, अ, सिक्स थ्री पढ़ेंगे, सेक्शन 6 सब सेक्शन 3 उसमें दिया हुआ है। हाँ, सेक्शन 6 पढ़ेंगे, इसमें दिया हुआ है कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन के बारे में। सिंपल सी डेफिनेशन है, बहुत ही आसान। एक ऐसा ट्रांजैक्शन जिसमें एक व्यक्ति पर्सन रेसिडेंट इन India है, ये अगर फॉरेन में या तो कोई एसेट या तो कोई लायबिलिटी क्रिएट कर रहा है, एक्सटिंग्विश कर रहा है या इवन ऑल्टर कर रहा है, इंक्लूडिंग कंटिंजेंट लायबिलिटी। सो एक person resident in India, so capital account transaction means a transaction which alters, जो ऑल्टर कर रहा है क्या, आइदर एसेट और लायबिलिटी इंक्लूडिंग कंटिंजेंट लायबिलिटीज।
outside India of a person resident in India. So person कौन है? रेसिडेंट इन India. ये भी समझेंगे हम, पर्सन रेसिडेंट इन India कौन है। अगर ये बाहर जाके कोई एसेट वगैरह खरीद रहा है या इवन बेच रहा है, या बाहर जाके कोई लायबिलिटीज इनकर कर रहा है या लायबिलिटी रीपे कर रहा है, या इवन कंटिजेंट लायबिलिटी है जो उसको रीपे करना पड़ रहा है, ऐसे केसेस में ये कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन है जिससे ये ऑल्टर हो रहे हैं। सो, बाहर के कोई एसेट लायबिलिटी अगर ऑल्टर हो रहे हैं पर्सन रेसिडेंट इन India के, तो इसके बाहर के एसेट या लायबिलिटी या कंटिजेंट लायबिलिटी अगर ऑल्टर हो रहा है तो ये है कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन। इसमें भी और डीप में जाएंगे हम, अभी सिंपली इतना ध्यान रखो, ये जब सेक्शन सिक्स पढ़ेंगे तब हम और डीप में जाएंगे। तो पहला ट्रांजैक्शन, जब एक भारत का रेसिडेंट ये बाहर जाके कोई एसेट लायबिलिटी या कंटिजेंट लायबिलिटी ऑल्टर कर रहा है, उसका कोई एसेट क्रिएट हो रहा है या सेल हो रहा है, बेच रहा है, या इवन ऑल्टरेशन हो रहा है, कोई चेंजेस हो रहे हैं उसमें, तो वो सब चीजें कैपिटल अकाउंट में कवर होगी। या फिर उसकी बाहर की कोई लायबिलिटी, तो वैसे भी आपको पता ही है कैपिटल का क्या मतलब होता है, जो एसेट और लायबिलिटी को इंपैक्ट करता है। तो यहाँ पे अगर वो एसेट या लायबिलिटी को इंपैक्ट कर रहा है, सो पी एंड एल में इंपैक्ट नहीं, एसेट लायबिलिटी का इंपैक्ट कर रहा है वो, तो वो कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन है, ठीक है। So asset liability including contingent liabilities. या फिर दूसरा एक और चीज बताई गई है, एक पर्सन रेसिडेंट आउटसाइड India है, इसका भारत का एसेट या लायबिलिटी अगर ऑल्टर हो रही है India में, तो ऐसा ट्रांजैक्शन भी कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन कहलाएगा। सो, दो ट्रांजैक्शंस कवर होंगे। अब सिंपल है, अगर भारत के बाहर का व्यक्ति बाहर कोई ट्रांजैक्शन करेगा, बाहर कोई एसेट लायबिलिटी खरीदेगा बेचेगा, तो इससे अपने को कोई फर्क नहीं पड़ता। वैसे ही अगर भारत का व्यक्ति भारत में कुछ, भारत के बाहर का व्यक्ति बाहर कुछ करेगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता। तो भारत का व्यक्ति भारत में करेगा, foreign exchange is not involve. बाहर का व्यक्ति अगर बाहर ऐसे कोई ट्रांजैक्शन कर रहा है तो foreign exchange is not involve. But अगर भारत का व्यक्ति बाहर जाके एसेट लायबिलिटी को ऑल्टर कर रहा है, जैसे एसेट खरीद रहा है, लोन्स ले रहा है, तो ये सब चीजें कहलाएंगे कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन। या फिर भारत के बाहर का व्यक्ति भारत में एसेट या लायबिलिटी ले रहा है, तो ऐसे केसेस में ये कहलाएंगे कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शंस, ठीक है। तो आगे और डीप में अपन इसको समझने वाले हैं, इसमें और भी चीजें हैं, जैसे कि एक वर्ड जो आपको यहां दिख रहा है यहाँ दिख रहा है बट यहाँ नहीं दिख रहा कंटिजेंट लायबिलिटी। उसका भी रीजन है, वो रीजन आगे बताऊंगा। सो, <clears throat> जब हम पढ़ना चालू करेंगे कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट तब बताऊंगा। अभी लेकिन ये डेफिनेशन आपके काम की है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट ये दो ही ट्रांजेक्शन्स आपको ध्यान रखना है। अगर वो कैपिटल अकाउंट नहीं है तो वो करंट अकाउंट है। तो करंट अकाउंट डेफिनेशन बहुत आसान है, ठीक है। सो, एक ऐसा ट्रांजेक्शन, इसमें एमसीक्यू भी फ्रेम किया जा सकता है, डायरेक्ट क्वेश्चन भी बन सकता है। सो, अगर मैं बाहर जाके कोई एसेट खरीद रहा हूँ या बाहर का व्यक्ति यहाँ कोई एसेट खरीद रहा है, लाइबिलिटीज इनकर कर रहा है, तो ये सब कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन है। सो, दो ट्रांजेक्शन, पहला पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया, बाहर में अगर कोई एसेट, लाइबिलिटी या कंटिजेंट लाइबिलिटी को ऑल्टर कर रहा है, ऑल्टरेशन में क्रिएट होना भी कवर हो जाता है, पे ऑफ होना भी कवर हो जाता है। जैसे लाइबिलिटीज ले लिया ये भी कवर होगा, लोन रिपेमेंट कर रहा है ये भी कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन है। सो ध्यान दो, वैसे generally loan repayment current account transaction कहलाते हैं। आप अगर नॉर्मल अकाउंट्स की लैंग्वेज में देखोगे तो repayment of loan current account में कवर होते हैं, लेकिन यहाँ पे वो कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन रहेगा, ठीक है। सो उसका इंटरेस्ट वगैरह है, ये सब चीजें हम देखेंगे, ये सब कैपिटल अकाउंट में कवर होगा। वैसे ही <clears throat> दूसरा, जब भारत के बाहर का व्यक्ति भारत में आके कोई एसेट या लायबिलिटी को ऑल्टर कर रहा है तो वो भी कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन है। तो एक बार रीड करते हैं अब इस डेफिनेशन को। So capital account transaction means, पहली ट्रांजैक्शन जो बताई गई है जिसमें which alters the assets or liabilities including contingent liabilities outside India of a person resident in India। और दूसरा assets और liabilities, यहां contingent नहीं बोला है, in India of a person resident outside India. So Bharat के बाहर का व्यक्ति अगर भारत में कोई एसेट लायबिलिटी को ऑल्टर कर रहा है तो वो सब कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शंस में आएंगे, and includes transactions referred to in section 6(3). तो हम आगे चल के सेक्शन 6 और डिटेल में पढ़ेंगे, वहां मैं फिर से आपको कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन समझाऊंगा। तो ये सेक्शन 6 है, यहाँ पे फिर से हम पहले कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन ही समझेंगे कि ये क्या होते हैं। इसमें फिर बहुत सारी चीजें बताई गई है तो वो अपन समझेंगे, ठीक है। तो अभी इतना ध्यान रखो, कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन मींस एक ऐसा ट्रांजैक्शन जो पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया कर रहा है भारत के बाहर के एसेट या लायबिलिटी या कंटिजेंट लायबिलिटी को ऑल्टर करने का, तो वो कैपिटल अकाउंट है। या फिर भारत के बाहर का व्यक्ति भारत के अंदर एसेट या लायबिलिटी ऑल्टर कर रहा है तो वो कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन है, ठीक है। तो दोनों में से कोई भी एक चीज तो और है।
फिर करेंसी, ये बकवास डेफिनेशन है। Currency includes all currency notes, postal notes, postal orders, money order, cheque, draft, ये सब करेंसी में कवर करते हैं। चेक्स हो गए, बिल्स ऑफ एक्सचेंज हो गए, bills of exchange, promissory note, travellers cheque, letter of credit, credit cards, ये सब करेंसी है। और such other similar instruments as may be notified by the RBI, तो ये सब करेंसी में कवर होंगे। करेंसी नोट्स, करेंसी नोट्स यानी सिर्फ जो कैश के रूप में, includes cash in the form of coin and bank notes, तो ये करेंसी नोट हो गए, ठीक है। जैसे आपके पास नोट्स रखे हैं जेब में या कॉइन्स रखे हैं, तो ये सब करेंसी नोट्स में कवर होंगे। तो नोट्स इंक्लूड्स कॉइन्स, तो कॉइन्स और बैंक नोट दोनों। फिर करंट अकाउंट, वैसे ये भी डीप में आगे बताऊंगा मैं, अभी मार्क कर लो इसको, इंपॉर्टेंट। करंट अकाउंट में पहले पार्ट पे तो कोई क्वेश्चन नहीं आएगा क्योंकि पहले पार्ट में कुछ बताया नहीं, सिंपली बोल दिया, बहुत ही डिफिकल्ट कि current account transactions means transaction other than capital account transaction. नहीं बताते तो अपने को समझता ही नहीं। सो, उन्होंने बोल दिया जो कैपिटल नहीं है वो करंट है, ये हो गई पहली चीज। बट आगे फिर बोला है and without prejudice to the generality of the foregoing, तो जो जनरल डेफिनेशन ऊपर आ गई कैपिटल अकाउंट की, उसको उसके साथ भेदभाव ना करते हुए, प्रेजुडिस का मतलब होता है भेदभाव, तो विदाउट प्रेजुडिस दैट मीन्स जो डेफिनेशन ऊपर क्लैरिफाई कर रही है वो तो ठीक है, इसके अलावा और भी ट्रांजेक्शन्स इंक्लूड होंगे इसमें। So without prejudice to the generality of the foregoing such transaction includes, पहला एक्चुअली ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, payment due in connection with foreign trade, ये तो सिंपल है, फॉरेन ट्रेड से रिलेटेड कोई पैसा पे करना है, करंट अकाउंट है क्योंकि ट्रेड का नेचर का है, कोई एसेट लाइबिलिटी से रिलेटेड नहीं है, आपने बाहर से कोई गुड्स खरीदे उसका पेमेंट कर दिए, तो ये current account transaction. Other current business या सर्विसेज, एंड ये पार्ट इंपॉर्टेंट है, अगर ये नहीं लिखा होता तो हमने इसको मान लिए होते कि ये कैपिटल अकाउंट है, लेकिन क्योंकि ये लिखा है इसलिए हम बोलेंगे ये करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन है। Short term banking and credit facilities, short term, सिर्फ शॉर्ट टर्म वाली जो बैंकिंग एंड क्रेडिट फैसिलिटीज है in ordinary course of business, जैसे कि फॉर एग्जांपल ओडी, फॉरेन में जाके आपने ओवरड्राफ्ट ले लिया, ओडी फैसिलिटी ले ली, आपको पैसे की अर्जेंट रिक्वायरमेंट थी हफ्ते भर के लिए, आपने वहां के एक बैंक से फॉरेन करेंसी में ओवरड्राफ्ट ले लिया। ऐसे केस में ये अगर नॉर्मल बिजनेस में है, ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में आप ये कर रहे हैं, तो ये कैपिटल अकाउंट में नहीं आएगा। बाकी लोन्स वगैरह कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन है, आप बाहर जाके लोन लेके आ रहे हो, कैपिटल अकाउंट ट्रांजेक्शन है। बट ये जो है short term banking and credit facilities, it includes even credit facilities. तो क्रेडिट फैसिलिटी है, जैसे आपने अगर बाहर से गुड्स मंगाए अब उसने क्रेडिट पीरियड दिया एक महीने का, एक महीने बाद आपको उसका पेमेंट करना है, तो आज पेमेंट नहीं किए, आज आपकी एक लायबिलिटी क्रिएट हो गई। तो वैसे लायबिलिटी क्रिएट हो रही है तो ये क्या हो गया, अगर ऑल्टर करती है लायबिलिटी तो फिर ये हो जाना चाहिए था कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन। बट ये कौन सा ट्रांजैक्शन है, शॉर्ट टर्म है और ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में है। उधारी पे गुड्स बेचते हैं लोग, एक एक महीने का क्रेडिट देते हैं, तो इसको हम करंट अकाउंट मानेंगे, इसको कैपिटल नहीं मानेंगे, भले ही it is altering the liability, हमारी बाहर एक लायबिलिटी क्रिएट हो रही है, बट फिर भी इसको हम करंट अकाउंट मानेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ स्पेसिफिकली लिखा हुआ है। अगर ये नहीं लिखा होता तो इसको हम कैपिटल माने होते, ठीक है। सो ये पहला पॉइंट है, बट पहले ही इंपॉर्टेंट है, बाकी तो सिंपल है। दूसरा पॉइंट बताता है payments due as interest on loans and as net income from investments. So ये करंट अकाउंट में आएगा। वैसे ही remittance for living expense of parents, spouse and children residing abroad. So कोई व्यक्ति है भारत में आया है और यहाँ पे जॉब कर रहा है, उसके जो भी पेरेंट्स वगैरह बाहर रहते हैं उनको पैसा भेजता है, तो वो करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन में कवर होगा। ये भी foreign exchange का ट्रांजैक्शन है क्योंकि यहाँ से वो रुपीस कमाएगा और वहां भेजेगा डॉलर्स में या जो भी फॉरेन करेंसी है उसमें। And expenses in connection with foreign travel, education, medical care of parents, spouse and children. So ये सब करंट अकाउंट में कवर होगा, जिसमें मेन ये वाले पार्ट पे क्वेश्चन आने की संभावना रहेगी, ठीक है। सो ये करंट अकाउंट है। फिर एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट तो पता ही है आपको। So export it includes goods as well as services. Service का भी एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट ही कहलाता है। With its grammatical variations and cognate expressions means taking out of India, Bharat के बाहर ले जाना, to a place outside India, तो भारत के बाहर जा रहे हैं तो बाहर ही जाएगा, taking out of India to a place out of outside India, तो आउट ऑफ इंडिया जाएगा तो प्लेस आउटसाइड इंडिया में ही जाएगा। एनी गुड्स, सो भारत के बाहर कोई गुड्स ले जाना ये एक्सपोर्ट है। फिर provision of services from India to a person outside India. So मुझे जाना जरूरी नहीं होता, अगर मैं घर बैठे बैठे भी एक फॉरेन वाले को, एलॉन है, एलॉन मुझे पूछता है शर्मा जी थोड़ी एडवाइस चाहिए थी, मैंने उसको एडवाइस दिया और उससे मैंने लबालब पैसा कमा लिया, ये भी एक्सपोर्ट ऑफ सर्विसेज है। मैं गया ये जरूरी नहीं, सो मैं यहाँ बैठे बैठे भी सर्विस दे सकता हूँ बाहर, ठीक है। सो एलॉन है, सर्विस मांगते रहता है कई बार। फिर आ, और कौन है अपना, जेफ है, जेफ भी पैसे पैसे से रिलेटेड बहुत सारी एडवाइसेस लेते रहता है, तो ठीक है। पहले एक स्टीव करके फ्रेंड था, वो गचक गया बीच में, वो भी रेगुलर एडवाइस लेते रहता था। चलो <clears throat> तो एक्सपोर्ट कोई काम की नहीं है डेफिनेशन, काम की डेफिनेशन ये दो ही है, कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट ट्रांजैक्शन, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है।
बाकी फिर अगली क्लास में देखते हैं, यहीं पे कंक्लूड करते हैं आज की क्लास। और अगली क्लास में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन पढ़ेंगे। अभी तक सिर्फ आप नाम सुनते हुए आ रहे हैं, लेकिन पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया ये कौन है और रेसिडेंट आउटसाइड इंडिया कौन है, ये देखेंगे। इसी के ऊपर हम बहुत डीप में चर्चा करने वाले हैं अगली क्लास में, ये पूरा वही चलेगा। बस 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 बस, हाँ यहाँ तक है। तो यहाँ तक के हम यही देखेंगे कि, कि पर्सन रेसिडेंट इन इंडिया कौन है, आउटसाइड इंडिया कौन है, ठीक है, क्योंकि उसके आधार पे ही हमको डिसाइड करना है फिर कैपिटल अकाउंट, करंट अकाउंट, उसके आधार पे ही परमिटेड ट्रांजैक्शंस, प्रोहिबिटेड ट्रांजैक्शंस, ये सब उसके बाद पता लगेंगे, ठीक है। सो कंक्लूड करते हैं यहाँ पे और अगली क्लास में हम आगे की चर्चा करेंगे। चलो थैंक यू। कल छुट्टी रहेगी, गणतंत्र दिवस है, सो छुट्टी है। हाँ, रिपब्लिक डे 26 जनवरी, 26 जनवरी, तो 26 जनवरी है, कल छुट्टी रहेगी। और छुट्टी तो है लेकिन अपना स्पोर्ट्स है, पता होगा आपको, टीम है क्या अपनी? हाँ, तो फिर कल अपना स्पोर्ट्स है, 7 बजे रिपोर्टिंग रखा है, तो 7 बजे, अच्छा 7:30 ले लो, ठीक है, झूठ बोला मैंने, 7:30 ले लो। तो 7:30 बजे रिपोर्टिंग है, 8 बजे से मैचेस चालू हो जाएगी, ठीक है। और टाइम बहुत लिमिटेड है, टीम्स खतरनाक है, बहुत सारी आ गई है, सो टाइम बहुत लिमिटेड है अपने पास, तो इसीलिए अपन, अ, ज़्यादा टाइम वहाँ वेस्ट नहीं करेंगे। जैसे ही एक मैच हुई, पहले शेड्यूल बता देंगे आपको, अगले मैच के लिए तैयार रहना रहेगा, ऐसा रहेगा, ठीक है। चलो ठीक है, देखते हैं। हाँ, संडे को छुट्टी रहेगी ना, सैटरडे को क्लास रहेगी, तो बीच में एक गैप आएगा, ठीक है। चलो सो कंक्लूड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.